अभिषेक मल्हान पर इस वक्त नेगेटिव पीआर के लिए 25 लाख रुपए देने का आरोप लगा है दोस्तों, लेकिन उसके चलते एक वीडियो क्लिप काफी ज्यादा वायरल हो रहा है, जहां पर अभिषेक ये साफ तौर पर बता रहे हैं कि उनके अकाउंट में भी कितने पैसे होते हैं ये भी उन्हें नहीं पता होता। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का Bollywood Spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों एक इंटरव्यू के दौरान अभिषेक के साथ जो है काफी सारी बातचीत हुई बातचीत हुई भाई बिग बॉस की पेमेंट को लेकर भी। उसी पेमेंट का जवाब देते हुए अभिषेक ने यह भी कहा था कि उन्हें बोनस भी मिला है, उनके पापा ने बताया, लेकिन मुझे मेरे अकाउंट्स के बारे में पता नहीं होता, मुझे नहीं पता मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, ये सारी चीजें मेरे पापा संभालते हैं। और मेरा अगर एक हफ्ते का खर्चा अगर मैं आपको बताऊं तो मुझे जान देखनी होती है एक मूवी और साथ में खाने होते हैं पॉपकॉर्न्स, तो वो है मेरा खर्चा और वो सारे पैसे भी मैं पापा से लेता हूँ। जी हाँ, तो सारा सब कुछ जो है पापा देखते हैं, इनका जो अकाउंट है वो पापा संभालते भी, सारे अकाउंट्स का काम जो है पापा देखते हैं, मतलब कैश पप्पा के पास जाता है, इन लोगों के हाथ में नहीं होता है। और यहाँ पर अभिषेक ने ये क्लियर कर दिया है कि भाई हम तो जो थोड़े बहुत पैसे मांगने भी होते हैं हम पापा के पास जाते हैं पैसे मांगने के लिए। तो ऐसे में अब पांडा गैंग जो है यहाँ पर कह रही है कि अगर मतलब अभिषेक का भाई इस तरीके की चीजें चलती हैं, वो सारे पैसे पापा से मांगते हैं या जो भी उन्हें चाहिए होता है, कुछ भी उन्हें खरीदना होता है तो वो पापा से कहते हैं, तो यहाँ पर ये जो नेगेटिव पीआर के 25 लाख हैं ये किसने दे दिए हैं फिर? तो इस तरीके की चीजें उठ रही हैं और काफी मीम्स भी इस चीज पर बन रहे हैं कि एक तरफ अभिषेक जो है ये क्लियर कर रहे हैं कि भाई वो तो पच्चीस रुपए भी नहीं खर्चे किसी इस तरीके की चीज के ऊपर, ऐसी नेगेटिविटी के ऊपर। और दोस्तों एक सवाल यहाँ पर ये भी उठता है कि अगर किसी को 25 लाख रुपए खर्चने हैं तो वो अपने लिए भी खर्च सकता है भाई, अपने आप को ऊपर दिखाने के लिए, ना कि किसी को गिराने के लिए। बट ये गुत्थी अभी तक सुलझी नहीं है, क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, ये सारी चीजें सिर्फ elvish को पता है और वही बता सकते हैं। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।